हेलो दोस्तों, welcome back to PW OnlyIAS। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमारे पास में तीन स्पीसीज हैं जो कि एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट हैं। तीनों के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात जो हमारी रहेगी वो तो mangroves के बारे में है। तो ये तो देखो आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो, पर कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं उन पे हमें ध्यान भी, ध्यान भी देना जरूरी है। एक हम दो इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज के बारे में बात करेंगे। एक तो क्या है, घोस्ट फिश है ना, उसकी अभी डिस्कवरी हुई है नई स्पीसी की न्यूजीलैंड के पास में। तो ऐसे में हम थोड़ी मैपिंग भी कवर करते चले जाएंगे और साथ ही साथ घोस्ट फिशेस के बारे में भी जानेंगे कि किस तरीके से ये एक तरीका यूं माना जाता है कि ये भाई आ, आ, मतलब जो नई फिशेस आज के समय में देखी जाती है उनसे भी पहले के समय से आज चलती चली जा रही हैं या फिर वो बहुत ओल्ड एज से रिलेटेड रहती हैं। ठीक है, तो वो हम समझेंगे। और एक हम देखने वाले हैं कि हमारे जो वेस्टर्न घाट्स हैं उनमें एक तो कर्नाटका में और एक केरला में, राइट, वहां पर दो स्पीसीज स्पाइडर की मिली है। वो दोनों की दोनों स्पीसीज है cannibal spiders की। अब cannibal spiders क्या होती है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों पीडब्ल्यू OnlyIAS की तरफ से आप लोगों के लिए जो भी सेल्फ स्टडी पर रिलाई करने वाले स्टूडेंट्स हैं ना, उनकी सहायता के लिए, उनकी तैयारी को एक बूस्ट देने के लिए ये IDMP self study programme 2025 अभी रन कराया जा रहा है। इनके डिफरेंट फेजेस हैं जिनमें एक फेज ऑलरेडी चल रहा है, सेकंड फेज आपका नवंबर में स्टार्ट हो जाएगा, जिसकी डिटेल में आने वाले 2-4 सेकंड में आपको देने वाला हूं। देखो इसमें इंटीग्रेटेड आपकी प्रिपरेशन पे ध्यान दिया जाएगा, जिनमें आप एमसीक्यूज की भी तैयारी करोगे, आंसर राइटिंग पर भी आपका पूरा फोकस रहेगा। एमसीक्यूज की बात करें तो साढ़े चार सौ जीएस के, साढ़े चार हजार तो जीएस के क्वेश्चंस और 700 से ज्यादा सी सेट के क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराए जाएंगे जो कि प्रीलिम्स में आपकी हेल्प करेंगे। और साढ़े चार सौ से ज्यादा आपकी मेंस की क्वेश्चन आंसर राइटिंग हो जाएगी, इससे आपकी मेंस में हेल्प होगी। साथ ही साथ 30 से ज्यादा टॉपिक्स के लिए आपको ऐसे राइटिंग प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। फर्स्ट फेज 20 अगस्त से 10 नवंबर है। सेकंड फेज इसकी बात करें तो 11 नवंबर से 25 जनवरी है। थर्ड फेज 1 फरवरी से 16 मार्च और फोर्थ फेज 23 मार्च से 11 मई तक। और फिफ्थ फेज है वो आपकी प्रीलिम्स एग्जाम हो जाएगी, उसके बाद में डिसाइड कर लिया जाएगा। सो the point is कि इस प्रोग्राम पे आप आराम से रिलाई कर सकते हैं अगर आप सेल्फ स्टडी बेसिस पर अपनी तैयारी को आगे ले जाना चाह रहे हैं तो। ठीक है, तो इस पे आप रिलाई कर सकते हैं। चलते हैं आगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा mangroves. mangroves की अगर बात करें तो recently the state of world's mangrove report है वो पब्लिश की जाती है। कौन करता है, एक तो ये ध्यान रखना है हमें, नाम है ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस। ये बेसिकली 100 से ज्यादा कंट्रीज का एक अलायंस है जहां पर mangroves की प्रेजेंस है। mangroves क्या होता है, कोस्टल एरिया में आप देखोगे टाइडल एरिया जो होता है ना, जहां पर समंदर का पानी रहता है खारा, वो जिस मिनिमम लेवल तक मेंटेन रहता है वहां पर आप देखोगे तो आपको इस तरीके के प्लांट्स देखने को मिल जाएंगे, इन्हीं को मैंग्रोव बोल दिया जाता है। तो ये रिपोर्ट तो बेसिकली पब्लिश हो गई, और वैसे देखा जाए तो वर्ल्ड मैंग्रोव डे के तौर पे 26 जुलाई को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है, जिसका मेन टारगेट है कि कैसे भी करके हम mangroves की कंजर्वेशन इंश्योर कर सकें। mangroves की अगर बात करें तो ये सॉल्ट टॉलरेंट होते हैं, इसका मतलब खारे पानी में भी सर्वाइव कर सकते हैं, और इनके पास में 80 से ज्यादा वैरायटीज की आपकी स्पीसीज देखने को मिल जाएंगी। ये जनरली मिलती कहां पर है क्लाइमेट वाइज देखें तो 25 डिग्री नॉर्थ से 25 डिग्री साउथ के बीच में, इसका मतलब tropical and sub tropical region में आप इसकी प्रेजेंस, इनकी प्रेजेंस देख सकते हैं। मेजरली इंटरटाइडल जोन में, इसका मतलब हाई टाइड और लो टाइड की जो कंडीशन क्रिएट होती है कोस्टल एरिया में, जहां पर पानी बहुत आगे तक चला जाता है और पानी बहुत पीछे तक चला जाता है, उसके बीच का जो जोन है उसको हम बोलते हैं इंटरटाइडल जोन, राइट। तो वहां पर आपको इनकी प्रेजेंस देखने को मिल जाएगी। अब अभी तक 80 डिफरेंट स्पीसीज की बात मैं आपको बता चुका हूं, और इनके पास में इस खारे पानी में सर्वाइव करने की एडेप्टेशन है, कुछ क्वालिटीज इन्होंने अपनी तैयार कर रखी हैं, जिनमें एक तो इनके पास में न्यूमेटाफोर्स होती हैं, इसका मतलब ब्रीद करने वाली जड़ें, वो जड़ें जो कि पानी के नीचे से निकल करके उल्टा यूं निकलती हैं, ठीक है, जड़ यूं नीचे से ऊपर, और उनके पास में होता है पोर्स, छेद होते हैं हल्के हल्के, जो कि एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करते हैं। इसके अलावा इनके पास में स्टिल्ट रूट्स भी होती हैं। स्टिल्ट रूट का मतलब हो गया कि पेड़ का जो तना होता है उससे भी जो जड़ें निकलती हैं जिससे उनको स्ट्रेंथ मिलती है, वो भी इनके पास प्रेजेंट है, जिससे कि अगर तेज सुनामी आ जाए, तेज तूफान आ जाए, साइक्लोन्स आ जाए, तो उनसे प्रोटेक्शन देते हैं। अब आप समझ रहे होंगे कि कोस्टल एरिया में कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये साइक्लोन्स या फिर सॉइल इरोजन को कंटेन करने में, राइट। सिमिलरली इनके पास में एक क्वालिटी होती है विविपेरी। विविपेरी का मतलब क्या होता है कि इनका जो बीज होता है ना पेड़ों का, वो डायरेक्टली जमीन पर नहीं गिरता। इनके पास में क्वालिटी ये होती है कि इनका जो बीज है वो पेरेंट ट्री है ना, उसी के पास में रहेगा जब तक कि वो सीडलिंग मतलब छोटा प्लांट ना बन जाए, और फिर वो जब प्लांट बनेगा बनेगा तो फिर उसको फिर पानी में ड्रॉप कर दिया जाएगा। क्यों जी? इसके पीछे लॉजिक इतना सही है क्योंकि सलाइन वाटर में सीधा अगर बीज गिर गया तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ऐसे में छोटा प्लांट तैयार करके ही पेड़ जो है वो उस सीडलिंग को छोड़ेगा और उसके बाद में फिर वो एडवर्स सिचुएशन में भी सर्वाइव कर पाएगा। तो ये इसके पास में तीन इंपॉर्टेंट कंडीशंस, सिचुएशंस या फिर हम कहें एडेप्टेशंस मिल जाती हैं। एक तो ब्रीदिंग रूट जिनको हमने बोला क्या, न्यूमेटाफोर। दूसरा हमने बोला स्टिल्ट रूट जो कि तने से निकलती हुई रहती है, जो कि जकड़ लेती है जमीन को, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, मिट्टी को भी पकड़ के रखती है। और एक विविपेरी, दैट मींस बीज को सीधा जमीन पे ना डाल करके ये बीज को पहले छोटे से प्लांट में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसके बाद में पानी में या जमीन में डालते हैं, जिससे कि वो सलाइन कंडीशन में सर्वाइव कर सके। तो ये जो चीज है ये इनके अंदर ऑलरेडी एडेप्टेशन के आधार पर डेवलप्ड हो रखी है। वैसे देखा जाए तो इनके पास न्यूमेटाफोर का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। इनके पास में एक और बढ़िया क्वालिटी होती है, दैट इज कि इनकी जो लीव्स होती हैं, पत्तियां होती हैं, वो क्या करती हैं, सक्यूलेंट, थिक होती हैं, मोटी होती हैं, जिससे कि इनको जो पानी चाहिए होता है वो इस सेलाइन वाटर से ही निकाल के अपने अंदर स्टोर कर लेती है एक फिल्टर की तरह अपनी लेयर को यूज करते हुए। तो वाटर स्टोरेज के लिए इनके पास में लीव्स जो हैं वो सक्यूलेंट है, थिक सक्यूलेंट, दैट मींस एक फिल्टर का काम कर रही है और अपने पास में फ्रेश वाटर स्टोर करके रख लेती है। सिग्निफिकेंस की बात करो तो देखो कोस्टल एरिया में रहते हैं ना ये, तो सीधी बात है कोस्टल लाइन में अपनी एक स्टेबिलिटी मेंटेन करके रखते हैं, सॉइल इरोजन को कंटेन करते हैं। इसके अलावा कल को ना साइक्लोन्स आ जाए तो आप देखो कितना ज्यादा इनकी रोल आ जाती है। आप देखो 2004 में जो आप देखते हो सुनामी आई थी तो ऐसे में अंडमान निकोबार वाले एरिया में कम त्रासदी हुई थी। कारण क्या? क्योंकि वहां पर mangroves बचे रहे थे। वहीं पर तमिलनाडु वाले, आंध्र प्रदेश वाले एरिया में बर्बादी हुई थी क्योंकि बहुत हद तक एनक्रोचमेंट होने की वजह से mangroves खत्म हो गए। इसके अलावा देखा जाए तो ये वाटर क्वालिटी को भी इंप्रूव करते हैं क्योंकि न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करके फिर बाद में वाटर क्वालिटी मेंटेन करके रखते हैं। और सीधी बात है ग्रीन प्लांट्स हैं, अगर इनकी ग्रोथ लगातार रहेगी तो कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करके रखेंगी ही नहीं, कार्बन सिंक का भी रोल इनका हो जाता है। इनके अलावा mangroves की कवर की बात करें तो सबसे ज्यादा है एशिया में, फिर अफ्रीका में, फिर आप नॉर्थ और सेंट्रल अमेरिका में पाओगे और फिर सबसे और इनसे कम मिलेगा आपको अमेरिका में। यूरोप और नॉर्थ अमेरिका को तो आप भूल ही जाओ क्योंकि वहां पर बहुत हद तक डेवलपमेंट के नाम पर खत्म कर दिया, या फिर हम ये एक क्लाइमेट का भी फैक्टर आ जाता है। देखो सीधी बात मैंने बोला ना अभी कि tropical and sub tropical area के अंदर ये मिल सकते हैं। इंडिया की बात करें तो हमारे देश में वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा है, फिर गुजरात, फिर अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश और फिर महाराष्ट्र। यहां पर आप देखो वेस्ट बंगाल, गुजरात और फिर उसके बाद में बाकी, राइट। इसके अलावा खतरा क्या है? कोस्टल एरिया में बहुत ज्यादा इकोनॉमिक गतिविधियों का होना। इसके अलावा जो श्रिम्प की खेती होती है ना, फिशरी, उसके चलते भी बहुत ज्यादा खतरा हो रहा है क्योंकि फिर मैंग्रोव को खत्म करके फिर बाद में वो फिशिंग का काम हो रहा है। इसके अलावा टेम्परेचर फ्लक्चुएशन को भी ये झेल नहीं पाते हैं। अगर पानी बहुत ज्यादा ठंडा होता है तो वहां पर मैंग्रोव सर्वाइव नहीं कर सकते, इसीलिए इनका एरिया कौन सा है? Tropical and sub tropical. Conservation measures की बात करें तो देखो ग्लोबल लेवल के ऊपर एफर्ट किए जा रहे हैं, जिसमें इनको बायोस्फीयर रिजर्व्स और यूनेस्को का जो ग्लोबल जियो पार्क्स है उसके अंदर इंक्लूड किया हुआ है। इसके अलावा mangroves को mangrove for the future initiative जो कि आईयूसीएन और यूएनडीपी का इनिशिएटिव है उसके तहत भी कंजर्वेशन के अंडर में लिया हुआ है। इसके अलावा यूएनएफ ट्रिपल सी दो, ये जो कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ था, ठीक है, यूएनएफ ट्रिपल सी का, तो उसमें मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट को भी स्टार्ट किया। क्यों? क्योंकि इसका टारगेट क्या है, क्लाइमेट चेंज को हम कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसको तो कार्बन को कैप्चर करना होगा, तो कार्बन सिंक के लिए तो mangroves अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं कि नहीं। तो ये सारी चीजें जो है वो मैंग्रोव के बारे में हमें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारी आती है गोस्ट शार्क। ये गोस्ट क्यों बोला गया? इनका देखो अपीयरेंस कुछ ऐसा है कि रात को इनकी आंखें ना चमकती है, इनकी आंखों के ऊपर रिफ्लेक्टिव टिश्यू होता है जिसकी वजह से रात को अंधेरे में ये लगती है घोस्ट लाइक अपीयरेंस। और ये मिलती भी कहां पर है? बहुत ज्यादा गहराई पर। आप देखो यहां पर ये 200 से 2600 मीटर की गहराई पर मिलती है, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ज्यादा गहराई पर अंधेरा ही रहता है, पानी में भी बहुत कम लाइट पहुंच पाती है, है ना।
वहां पर इनकी पोजीशन, तो एक घोस्ट जैसे अपीयरेंस। तो बेसिकली होता क्या है, अभी रिसर्चर्स ने न्यूजीलैंड के पास में एक पर्टिकुलर रीजन है जिसको चाठम राइज बोला जाता है। ये चाठम राइज यहां पर आप देख सकते हो, चाठम आइलैंड्स, ये न्यूजीलैंड के थोड़ा सा इधर ईस्ट की तरफ लोकेटेड है। ये साउथ वाला आइलैंड हो गया, नॉर्थ आइलैंड हो गया, तो इन दोनों के ईस्ट की तरफ आप देख सकते हो चाठम राइज। यहां पर आप इसको यूं भी कह सकते हो सदर्न पैसिफिक में, है ना। इसके अलावा ये जो फिशेज हैं घोस्ट शार्क, इनका नाम भी है अलग अलग, कई जगह मतलब इनका नाम आपको चिमेराइज, चिमेराज बोल भी नाम मिल जाएगा आपको, चिमेराज या स्पूक फिश भी बोल दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इन फिशेस का जो फैमिली है ना, उस फैमिली को बोलता है, बोला जाता है कार्टिलेजीनियस। कार्टिलेजीनियस क्यों? क्योंकि इनका जो स्केलेटन है ना, बॉडी में जो आप कह सकते हो जो पूरा बोन का स्ट्रक्चर है, ये बेसिकली बना हुआ किससे है? कार्टिलेज। कार्टिलेज जो एक तरीके का बहुत ही इंपॉर्टेंट टिश्यू टाइप कंसिडर किया जाता है, जो कि हमारी बॉडी में भी बोन्स के अंदर जॉइंट्स पे मिल जाता है, जो कि फिर स्मूथ मूवमेंट पॉसिबल हो पाता है हमारी बॉडी के अंदर जब भी हम मूव करते हैं। घुटनों के अंदर बोलते हैं ना ग्रीस खत्म हो गया, वो कार्टिलेज का ही खेल है सारा। तो कार्टिलेजीनियस फिश है ये, और ये शार्क्स और रेज जो है उनके साथ में रिलेटेड है, इसलिए इनको घोस्ट शार्क बोल दिया गया। नाम जो है अभी जो स्पीसी आइडेंटिफाई हुई है न्यूजीलैंड के पास, उसका नाम दिया गया है Australasian narrow narrow nosed spook fish. Spook fish मैंने बोल ही दिया, इनका नाम रखा गया हुआ है, स्पूक फिश भी इनको बोल दिया जाता है। फीचर की बात करें तो इनकी लेंथ बहुत ज्यादा होती है, अप टू सिक्स फीट इनकी लेंथ हो सकती है। इसके अलावा इनकी बॉडी टैपर्ड होती है, किस तरीके से आप खुद देख सकते हैं, और इनका हेड जो है वो आपको बहुत ज्यादा साइज में बड़ा दिखेगा। इसके अलावा इनका कलर जो है वो ब्लैक से ब्लू, ये वाला जो मिला है ये आपको मिला है थोड़ा सा पेल चॉकलेटी कलर। चॉकलेट थोड़ा सा डार्क करते चले जाओगे तो ब्लैक की तरफ आप मूव कर जाओगे, तो इस तरीके से इसकी अपीयरेंस मिल गई। इसके अलावा ये जो फिश मिली है ना, जिसका नाम दिया गया है ऑस्ट्रेलेशियन नैरो नोज्ड स्पूक फिश, इसका एक और साइंटिफिक नेम दिया गया है हैरियोटा एविया। एविया जो वर्ड है इसके लिए ये बोला जाता है ओल्ड फिश, बहुत पुरानी फिश। मतलब ये माना गया है इनका कि ये जो है चिमेराज, चिमेराज भी हमने इन्हीं को बोला है घोस्ट फिशेस को, तो ये जो है ये एंशिएंट रिलेटिव्स है आज की जो फिशेस है उनकी, इसलिए इनको ओल्डर कंसिडर करते हुए एवियारा बोल दिया गया। क्या बोला गया इनका नाम? एविया, ठीक है। इसके अलावा इनको ओशियन बटरफ्लाई के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जैसे बटरफ्लाई अपने बड़े बड़े विंग्स का यूज करके फ्लाई करती है ना, वैसे ही ये ऊपर मतलब पानी के अंदर डाइव करती हुई या फिर मूव करती हुई दिखाई देंगी। इसके अलावा ये एनिमल्स है, सॉलिटरी एनिमल्स है, मतलब अकेले रहना पसंद करते हैं। खाने में क्या पसंद करते हैं तो एक क्रिटेशियंस, क्रिटेशियन मतलब हार्ड सरफेस वाले जो ओशियनिक एनिमल्स है ना उनको, जैसे कि श्रिम्प हो गया या मोलस्क हो गया, इनको खा करके ये सर्वाइव करते हैं। तो ये ध्यान रखना है, और ये बहुत ज्यादा गहराई पर रहने वाले फिशेज हैं।
नेक्स्ट आ जाता है आपका कैनिबल स्पाइडर। अभी क्या होता है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है ना, कोलकाता बेस्ड, उनके द्वारा हमारा जो वेस्टर्न घाट है, यहां पर आप देखोगे वहां पर दो cannibal spiders का अभी एक तरीके से डिस्कवरी की है और उनका नाम क्या है, मिमेटस स्पाइन, स्पाइनेटस और एक है मिमेटस पर, परवुलस, ठीक है, मिमेटस स्पाइनेटस और मिमेटस परवुलस। तो ये सदर्न वेस्ट घाट में मिली है। इनकी अगर बात करें तो ये किस फैमिली से बिलोंग करती है, नाम से पता पड़ रहा है ना, मिमेटस, तो मिमेटस फैमिली जीनस जो है इसकी फैमिली कौन सी है, मिमेटिडाई। इस फैमिली की क्वालिटी क्या है जिसके तहत इन cannibal spiders को रखा गया है, ये पायरेट्स हैं, मतलब लुटेरी मकड़ियां हैं। कैसे लूटती हैं, इनका सिंपल सा ये है कि ये कोई दूसरी मकड़ी जो नॉर्मली अपने वेब को बना करके और वहां पर प्रे का इंतजार करती है कि हाँ भाई कोई भी शिकार आएगा वो उलझ जाएगा और उसको हम खा जाएंगे, उसके अंदर हमारा पॉइजन डाल करके फिर उसको हम खींच लेंगे, उसका जो भी लिक्विड होगा वो। ये नॉर्मल स्पाइडर्स का एक टेंडेंसी है, बट इनके पास में प्रीडेटरी अप्रोच है। क्या है इनके पास में, कैनिबल स्पाइडर या पायरेट स्पाइडर, या फिर जिनको हम यहां पर मिमेटिडाई फैमिली के तहत देख रहे हैं, इनके अंदर क्वालिटी ये होती है कि दूसरी स्पाइडर के वेब में चली जाएंगी, वहां पर वाइब्रेशन करेंगी, तो ऐसे में जो होस्ट स्पाइडर है उसको क्या लगेगा कि भाई कोई प्रे आ गया, तो वो प्रे को हंट करने के लिए जैसे ही होस्ट स्पाइडर वहां पहुंचेगी उसको फिर वहां पर ये जो स्पाइडर्स है वो हंट कर देगी। मतलब आप देखो कि दूसरे का शिकार लूटती नहीं है, मतलब दूसरे स्पाइडर को ही हंट कर देती हैं। ये जो क्वालिटी है इसी के तहत इनको मिमेटिडाई फैमिली के तहत रखा गया है। अब इन दोनों स्पाइडर्स की बात करें जिनकी अभी डिस्कवरी हुई है, तो इनका देखो लोकेशन की अगर बात करें तो एक तो कर्नाटका में देखा गया है, कर्नाटका में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाम याद रख लेना मुकम्बिका, मुकम्बिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और दूसरा एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट जो है केरला, वहां पर इन स्पीसीज की डिस्कवरी हुई है, याद रख लेना मुकम्बिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी कर्नाटका में है। अब मिमेटोस स्पाइन, स्पाइनेटस की बात करें तो ये मीडियम साइज की स्पाइडर है, इसका कलर थोड़ा सा येलो, डल येलो दिख जाएगा, और जो एब्डोमेन पेट है उसका कलर थोड़ा सा आपको व्हाइट, ग्रे व्हाइट में अपीयरेंस दिखेगी। इसी तरीके से जो मेमाटोस, मेमा, मिमेटोस परवुलस स्पाइडर जो है, इसका अपीयरेंस देखोगे तो इसका हेड है ना सर, वो थोड़ा सा क्रीमी रोजी कलर का दिखेगा। इसके अलावा शेप जो है वो ट्रायंगुलर है और एब्डोमेन का कलर मोर और लेस वैसा ही है जो मेमाटस स्पाइनेटस का है, जैसे कि ग्रे व्हाइट एब्डोमेन, मतलब पेट का जो एरिया है वो थोड़ा सा ग्रे व्हाइट में दिखेगा। डिस्कवरी की अगर बात करें तो ये जो मेमाटस जीनस की जो भी स्पाइडर्स हमारे देश में मिली हैं उनकी संख्या अब इन दो को इंक्लूड करने के बाद में टोटल हो गई है तीन, और तीनों की तीनों कहां मिली है, वेस्टर्न घाट के सदर्न रीजन में। ये हमें ध्यान रख लेना है।
और ये जो डिस्कवरी है ये 118 साल बाद में देखी गई है। मतलब ये कि जो कैनिबल स्पाइडर की दो नई स्पीसी मिली है इसी पर्टिकुलर जीनस की, पुरानी जो स्पीसी डिस्कवर हुई थी वो 118 साल पहले देखी गई थी। तो कुल मिलाकर के ये डिस्कवरी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब देखो आप लोगों से दो सवाल पूछे गए, एक सवाल पूछा था मैंने कि भाई इनमें से सिम्बायोटिक रिलेशन में कौन रह सकता है, ज्यादातर का सही आंसर है तीनों के तीनों रह सकते हैं। और आज का जो सवाल है वो ये, एक तरफ वाइल्ड लाइफ दी हुई है, दूसरी उनका नेचुरल हैबिटेट दिया हुआ है। अब आपको बताना है कि कौन सा करेक्टली मैच्ड है। आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर देंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू वेरी मच। एक, एक बार फिर से हम मिलेंगे नेक्स्ट हफ्ते नई स्पीसीज के साथ में। इस सीरीज को बिल्कुल भी मिस ना करें, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्दी है। Okay, thank you.